इनके लबे रंगी की निठाबरें थी के जिसने इस वाल राजिस्थान से है इनका सोने चांदी का काम है सुनाहर का तो ये मालूम करते हैं कि जो चांदी के अंगोठी होती है तो ये शर्य अंगोठी बनाते हैं साड़े चार माशा से कम रखते हैं सवाचार ये चार माशा तक की मगर बाज कस्टुमर ऐसे भी आते हैं जो कलमगो होते हैं मुसल्मान होते हैं और वो इनसे ज्यादा के अंगोठी मर्द के अंगोठी तलब करते हैं बाइब इस सूर्ट में के उनकी 5 मूटी यारी जाहिए जिस समान का इस्तेमान करना जाइज नहीं है उस में बनाकर देकर उसकी जाइज नहीं है तो अगर आपके पास कोई ऐसा अच्टम और आता है कि जो आपको मालूम हो कि हाँ ये मुसलमान भी है तो इसके उपर शरीयत के एहकाम भी फॉलो करना वाजिब हैं तो ऐसी सूरत में अगर वो शक्स आप जांगोठी तलब करता है कि पांच ये साड़े पांच माशा तो आप उसको इंकार कर सकते हैं अब उनसे कहें कि यहाँ बें सिर्फ जो है वो इस चीज़ को जैसे के अंगोठी को लेने के जिसका पहन शरीयत में जाइज नहीं है उसका में किसी कि मदद करना भी जाइज नहीं है जब आप अंगोठी के देंगे और वो पहनेगा तो उसके जो गुना होंगे उसमें आपकी मदद शामिल होगी और कुरान इस बात से मना करता है कि गुना के कामों में एक दूसरे की मदद ना करो तो आप जो है वो इस सूरतमस को मना कर सकते हैं, इतना हो सकता है कि अगर वो एक से ज़्यादा अंगोठी मांगे, तो हो सकता है कि वो अलग डिजाइन की दो अंगोठी तलब करता हूँ, चार माशा की तो हो सकता है, बदल-बदल कर पहने, या एक किस उर के लिए हो, तो यहा देने की गुंजाईश निकल सकती है मगर मर्द के लिए शरीयत में जितने ते मिगदार है उससे जादा भारिया मूठी बनाना ये जाइज नहीं है और इसको मना कर देना चाहिए अब इससे होगा ये कि आप अगर मना कर देंगे तो वो दूसरे के महां जाके यानि बनवा लेगा तो इसका जवाब ये है कि आप जो है अपनी कबर में अपना हिसाब किताब देंगे दूसरा आपना देगा बाकी गुना के काम उपे मदद है और ये हर उस किसम के लिए है जो लोग सवाल पूछते हैं ये कारोबार और वो कारोबार और हम इसमें सिर्फ इतना काम करते हैं तो जो काम नाजाइज है उसमें मदद करना ये उसको बना ना बना कर लोगों को देना और ये काम भी जाइज नहीं होगा फिर भी जिसके साथ जो सूरत हाल हो पुरनवार बनाया